Hello guys, कैसे हैं आप लोग? I hope बढ़िया होंगे। चलिए आज बनाते हैं mix Dry Fruits Namkin, जो कि बिल्कुल मार्केट जैसा खस्ता एंड करारा। सबसे पहले हम नमकीन का इंग्रेडिएंट देख लेते हैं। वन कप मूंगफली दाना ले लिया है, वन कप हमने नारियल चिप्स ले लिया है, बड़ा वाला sabudana वन कप ले लिया है जिसको हम डीप फ्राई करेंगे। वन कप Makhana ले लिया है और वन कप badam ले लिया है, वन कप Kaju और दो बड़े चम्मच यहाँ पे मैंने kismis ले लिया है। एक कप का चौथाई भाग यहाँ पे मैंने Chia seed ले लिया है और वन स्पून सेंधा नमक, वन स्पून काली मिर्च को क्रश करके ले लिया है। आप चाहें काली मिर्च का पाउडर भी ले सकते हैं। अब चलिए फटाफट नमकीन रेडी कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने पैन चढ़ा दिया है।
सबसे
पहले Chia seed को हम रोस्ट कर लेंगे। फ्लेम हमको लो रखना है।
Chia seed भूनते समय हमको घी नहीं डालना है, सिर्फ Chia seed को रोस्ट करना है।
Chia seed हमारे हड्डी को मजबूत रखता है। अब ये चटकने लगा है, Chia seed अब रोस्ट हो चुका है। चलिए किसी बड़े बर्तन में इसको निकाल लेते हैं। जब Chia seed चटकने लगे पॉपकॉर्न की तरह, तब समझ लीजिए Chia seed हमारा रोस्ट होके तैयार हो चुका है। अब उसी पैन को फिर से चढ़ा देंगे, इसमें टू स्पून हम घी डाल देंगे और अब Makhana को हम रोस्ट करेंगे।
और
Makhana में कैल्शियम बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है। अगर आपके जोड़ों में दर्द या गठिया जैसी बीमारी है तो Makhana
का सेवन अत्यधिक फायदेमंद है।
Makhana को हमने घी में भूना है। अगर आप डाइट के लिए बना रहे हैं, हेल्दी तरीके से बना रहे हैं, तो आप घी का यूज ना करें, सिर्फ ऐसे ही रोस्ट कर लें। अब Makhana भी हमारा रोस्ट हो चुका है। चलिए जिसमें Chia seed निकाले थे उसी बर्तन में हम Makhana भी निकाल लेंगे। अब उसी पैन में नारियल चिप्स हम सौते कर लेते हैं। अगर आप चाहें तो नारियल चिप्स को घी में भी फ्राई कर सकते हैं, लेकिन हम ऐसे ही कर रहे हैं।
हैं।
नारियल के गोले से हमने पतला पतला चिप्स काट के रेडी कर लिया है। अब हमारा नारियल भी सौते हो चुका है। चलिए उसी बर्तन में हम फिर से डाल देते हैं। अब वही पैन हम फिर से चढ़ा लेंगे, उसमें टू स्पून हम घी डालेंगे और अब हम मूंगफली दाना को भून लेंगे अच्छे से।
मूंगफली में बहुत ढेर सारे तत्व पाए जाते हैं।
मूंगफली दिल और नसों की बीमारी को दूर करता है।
मूंग
मूंगफली कोलेस्ट्रॉल को नियंत्रित करता है और पेट को भी ठीक करता है। मूंगफली अब हमारी रोस्ट होके रेडी हो चुकी है। अब इसी पैन में हम kismis को सौते कर लेंगे। मूंगफली को हमने साइड कर दिया है। kismis को भूनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता। kismis को हम दो से तीन मिनट तक भूनेंगे।
क्या है?
इसके बाद kismis हमारी फूल जाएगी। इसका मतलब kismis अब रेडी हो चुका है। kismis में भी बहुत ढेर सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं। देखिए kismis अब फूल गई है, इसका मतलब ये रेडी हो चुका है। अब चलिए इसको भी खाली कर लेते हैं और पैन को फिर से हम चढ़ाते हैं। बहुत ही हेल्दी एंड टेस्टी नाश्ता हम रेडी कर रहे हैं। प्लीज़ आप लोग ट्राई ज़रूर करिएगा। अब टू स्पून पैन में घी डालेंगे। इसके बाद हम Kaju को भी सौते कर लेंगे अच्छे से।
Kaju में भी बहुत ढेर सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं।
Kaju दिल के दौरे जैसे खतरों को कम करता है।
Kaju कोलेस्ट्रॉल को बेहतर बनाने में सहायता करता है।
बातों बातों में Kaju भी हमारा सौते होकर रेडी हो चुका है। चलिए अब इसको भी उसी बर्तन में हम निकाल लेते हैं। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर करिए।
अब फिर से पैन को चढ़ा देंगे। टू स्पून यहाँ पे हमने घी डाल दिया है। अब बादाम को भी सौते कर लेंगे।
बादाम में भी बहुत ढेर सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं। बादाम हमारी बढ़ती उम्र को कंट्रोल करता है। बादाम हमारे ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल करता है।
बादाम हमारे स्किन और बाल के लिए भी बहुत अच्छा माना जाता है। अब बादाम भी हमारा सौते होके रेडी हो चुका है। चलिए इसको भी खाली कर लेते हैं। जितनी भी चीज़ें हमने रोस्ट की हैं, सारी चीज़ों को हमने लो फ्लेम में ही रोस्ट किया है। अब यहाँ हमने sabudana को डीप फ्राई करने के लिए कढ़ाई चढ़ा दिया है। sabudana को तलने के लिए यहाँ हमने घी ले लिया है। जब घी हमारा गर्म हो जाए फिर एक से दो चम्मच हमको sabudana डाल के अच्छे से चलाते रहना है। कुछ ही देर बाद sabudana हमारा फूल के ऊपर आ जाएगा। अब sabudana को निकाल लेंगे। अब इसी तरीके से हम सारा sabudana को तल के निकाल लेंगे। नवरात्र की सबसे स्पेशल रेसिपी मैं आपसे शेयर कर रही हूँ, बिल्कुल मार्केट जैसा खस्ता एंड करारा नमकीन। अब सारा कुछ हमने रेडी कर लिया है। sabudana सारा तल के ले लिया है और सारे ड्राई फ्रूट्स हमने रोस्ट कर लिया है। अब इसमें नमक और काली मिर्च को मिक्स करेंगे। सबसे पहले बड़ा सा बर्तन ले लेंगे, उसमें हम सारे ड्राई फ्रूट्स को डाल देंगे।
अब
अगर आप ये नमकीन घी में नहीं बनाना चाहते हैं तो आप मूंगफली के तेल में भी बना सकते हैं।
हैं।
मूंगफली का तेल व्रत में खाया जाता है। अगर इसमें में से आपके पास कोई भी ड्राई फ्रूट्स नहीं है या नहीं पसंद है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। अब इसमें हम फटाफट नमक और काली मिर्च डाल देते हैं। यहाँ हमने वन स्पून नमक डाल दिया है। नमक हमको थोड़ा सा कम लग रहा था तो थोड़ा और डाल दिया।
है।
यहाँ पे हमने सेंधा नमक का यूज किया है। अब वन स्पून कुटी हुई काली मिर्च डाल देंगे। आप काली मिर्च का पाउडर भी ले सकते हैं।
हैं।
नवरात्र व्रत के लिए बहुत ही हेल्दी और बेहतरीन नमकीन आपका रेडी हो चुका है। अब हम नमकीन को अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
है।
जब ये ठंडा पूरी तरीके से हो जाए तब एक कंटेनर में भर के हम रख लेंगे। अब नौ दिन तक आराम से आप नमकीन को एंजॉय कर सकते हैं।
गे।
अगर आप कहीं घूमने जा रहे हैं तो इस तरीके से नमकीन बना के आप ले जा सकते हैं।
हैं।
अगर आप सभी को मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर करिएगा। Thank you for watching.